तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो आईपीओ के बारे में जो हमको अगले हफ्ते ओपन होते हुए देखने को मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं rainbow children Medicare limited IPO को, उसके बाद हम कवर यहाँ पर करेंगे Campus ipo को। तो ये वीडियो देखिए काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको दोनों ही कंपनी के रिगार्डिंग कुछ इंटरेस्टिंग जानकारी देने वाला हूं जो आपके लिए काफ़ी यहां पर इंफॉर्मेटिव हो सकती है। और क्या आपको यहां पर अप्लाई करना है या फिर अवॉइड करना है वो हम जानेंगे थ्रू डिफरेंट मैट्रिक्स। वो काफ़ी इंटरेस्टिंग सेगमेंट्स होने वाले हैं। तो इसमें हम वैल्यूएशन को कवर करेंगे, पीयर कंपैरिजन हम करने वाले हैं, क्या यहाँ पर पीयर के मुकाबले ये दोनों ही कंपनी वैल्यूएशन वाइज अट्रैक्टिव है या नहीं, ग्रे मार्केट प्रीमियम आज की डेट में कितना चल रहा है, और इंटरेस्टिंग सेगमेंट होने वाला है इंडस्ट्री एनालिसिस। ठीक है, तो ये दोनों कंपनीज के रिगार्डिंग तो मैं आपको जानकारी देने वाला ही हूं, लेकिन साथ ही साथ इंडस्ट्री रिगार्डिंग स्पेसिफिक जानकारी मैं आपको देने वाला हूं जो आपके लिए काफ़ी इंफॉर्मेटिव यहां पर हो सकती है, जिससे आप यहां पर डिसीजन मेकिंग अपनी यहां पर क्लियरली बना सकते हैं। तो वीडियो पूरा जरूर देखिएगा, वीडियो में काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पर जानना जरूरी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं देखिए rainbow children Medicare limited IPO के बारे में। तो ये जो कंपनी है बेसिकली ये जो हॉस्पिटल है स्पेशलाइज्ड सर्विसेज यहाँ पर प्रोवाइड कराता है regarding paediatric services. Paediatric services मतलब जो न्यू बॉर्न बेबीज के लिए जो सर्विसेज होती हैं, ठीक है, पीडियाट्रिक इंटेंसिव केयर हो गया, paediatric multi speciality service, paediatric quaternary care या फिर इसी के रिगार्डिंग दूसरी सर्विसेज, ठीक है। और इनका जो ये जो ये जो है दोस्तों, इनका एक कोर जो है रेवेन्यू जनरेटिंग सेगमेंट है पीडियाट्रिक सर्विसेज, जहाँ पर इनकी स्पेशलिटी भी है, एक्सपर्टीज भी है। और जो दूसरा सेगमेंट है इनका वो है ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनोकोलॉजी। तो ये दो सेगमेंट में भी ये कंपनी काम कर रही है, जहाँ पर अगर हम बात करें तो इनके 14 हॉस्पिटल्स हैं, 3 क्लिनिक्स हैं इन 6 सिटीज़। बेड कैपेसिटी की बात करते हैं, 15 बेड, 100 बेड्स हैं इनके पास एज ऑफ सितंबर 30 2021। 1999 में ये कंपनी यहाँ पर स्टार्ट हुई थी हैदराबाद से, ठीक है। कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो they have the ability to conceptualise, create and operate in the specialised children hospital, जैसे हमने जस्ट बात करी। तो इसके साथ खास बात यह है कि देखिए हॉस्पिटल हेल्थ के सेगमेंट से ये जो है बेसिकली कंपनी जुड़ी हुई है, लेकिन यहाँ पर इनके पास स्पेशलिटी है चिल्ड्रन रिगार्डिंग सर्विसेज में, यानी कि जो पीडियाट्रिक सर्विसेज हैं उसके रिगार्डिंग इनकी स्पेशलिटी है, इनके पास एक्सपर्टीज़ है। और ये जो सेगमेंट है मुझे लगता है काफ़ी ग्रोइंग सेगमेंट है। कभी भी आप जाएंगे किसी भी क्लिनिक पे, बच्चों का क्लिनिक हो या फिर पीडियाट्रिक सेगमेंट हो किसी भी हॉस्पिटल का, तो वहाँ पर हमेशा ही भीड़ लगी रहती हुई हमको देखने को मिलती है। अभी इंडस्ट्री में हम इंडस्ट्री रिगार्डिंग ग्रोथ भी इस सेगमेंट की बात करने वाली है तो करने वाले हैं, तो वीडियो के साथ बने रहिए। Multi speciality health care chain है with strong clinical expertise and managing complex disease and different type of competitive strength आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप यहाँ पर पॉज करके इनको पढ़ सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन की, तो आप देखेंगे इनके एसेट्स लगातार आपको यहाँ पर ग्रो होते हुए देखने को मिलेंगे। अगेन इंपॉर्टेंट यहाँ पर चीज़ है कि एसेट ग्रो हो रहे हैं, बिकॉज हॉस्पिटल सेगमेंट की बात करें तो यहाँ पर एसेट्स ग्रो होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है हेल्थ केयर सेगमेंट में। रेवेन्यू की बात करते हैं, देखिए रेवेन्यू काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये मिलियंस में वैल्यू है, करोड़ में बात करते हैं 551 करोड़ का रेवेन्यू बढ़ के हो चुका है 729 करोड़। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छी खासी ग्रोथ हमको देखने को मिली है। तो यहाँ पर आप मान के चलिए ऑलमोस्ट 35% के आसपास हमको रेवेन्यू में जंप देखने को मिली है 19 से 20 में। लेकिन 21 में क्या हुआ, 21 में 660 करोड़ का रेवेन्यू रह गया घट के 729 करोड़ से। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि 10% की हमको यहाँ पर ऑलमोस्ट डिक्लाइन देखने को मिला है रेवेन्यू में। फिर अगेन आप देखिए दिसंबर 2020 तक, अ, 2020 में, तो यहाँ पर अगेन हमको थोड़ा सा डिक्लाइन देखने को मिला है। आई थिंक 20% का आप यहाँ पर मान सकते हैं कि डिक्लाइन है। फिर उसके बाद हमको यहाँ पर थर्टी फर्स्ट दिसंबर 21 तक वापस से यहाँ पर हमको ग्रोथ देखने को मिली है टॉप लाइन में। तो यहाँ पर फ्लक्चुएटिंग मैनर में इनके रेवेन्यू यहाँ पर, अ, जो है हमको ग्रो होते हुए देखने को मिले। लेकिन स्टिल आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देखिए ईयर ऑन ईयर यहाँ पर रेवेन्यू ग्रो हो रहा है, जो कि डिसेंट है। प्रॉफिटेबिलिटी में भी आपको सिमिलर पैटर्न देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी, यहाँ थोड़ा डिक्लाइन है, ठीक है। फिर यहाँ पर थोड़ा सा डिक्लाइन हमको देखने को मिलेगा, फिर यहाँ पर हमको ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल प्रॉफिटेबिलिटी में फ्लक्चुएशंस और रेवेन्यू में फ्लक्चुएशंस काफ़ी हैं, लेकिन स्टिल यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर एट द एंड हमको रेवेन्यू और प्रॉफिटेबिलिटी ग्रो होती हुई देखने को मिल रही है। ऑब्जेक्ट ऑफ द इशू की बात करें तो early redemption of NCD issued by company, तो यहाँ पर जो नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स थे जो इन्होंने कभी इशू किए होंगे पास्ट में फॉर द फंड रेजिंग, तो ये अब ये अर्ली रिडेम्पशन उसका कर रहे हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर करने वाले हैं, न्यू हॉस्पिटल्स ये सेटअप करने वाले हैं, कुछ मेडिकल इक्विपमेंट्स यहाँ पर परचेज करेंगे, तो अगेन ये पॉजिटिव है। तो यहाँ पर ग्रोथ ओरिएंटेड केपेक्स ये होने वाला है, जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए ये बेसिकली यहाँ पर इशू, अ, ये रेज किया है यहाँ पर पैसा आईपीओ के थ्रू। अब यहाँ पर हम बात करते हैं, देखिए 27 अप्रैल को आईपीओ ओपन होने वाला है, 29 को क्लोजिंग हो जाएगी। Ten, ten rupees पर इक्विटी शेयर यहाँ पर फेस वैल्यू है। आईपीओ का प्राइस बैंड रखा गया है 516 टू 542, तो आपको अपर प्राइस बैंड पे यहाँ पर हमेशा अप्लाई करना है in any case. Market lot 27 shares का इशू साइज है ऑलमोस्ट 1600 करोड़ का, जिसमें से फ्रेश इशू ओनली 280 करोड़ का है। तो आप मान के चलिए यहाँ पर ऑफर फॉर सेल होने वाला है करीब करीब 1200 करोड़ का। तो यहाँ पर ओएफएस ज़्यादा है, फ्रेश इशू कम है, ठीक है। यहाँ पर मतलब कि जो प्रमोटर्स हैं या फिर जो, अ, प्राइवेट इक्विटी फर्म्स होंगी जो इसको बैक कर रहे होंगे, वो यहाँ पर अपने स्टेक को ऑफलोड कर रहे हैं। तो ये होगी दोस्तों कंपनी रिगार्डिंग डिटेल। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इंडस्ट्री रिगार्डिंग डिटेल्स, उसके बाद हम यहाँ पर वैल्यूएशन को भी यहाँ पर कवर करने वाले हैं, पीयर कंपैरिजन भी करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं हॉस्पिटल या फिर हेल्थ केयर सेगमेंट की इंडिया में, तो इसकी ग्रोथ हमको आने वाले सालों में अच्छी देखने को मिलेगी, ठीक है। कोविड के बाद से हमने देखा है एक अच्छा खासा बूम हमको इस इंडस्ट्री में होता हुआ, आता हुआ देखने को मिला है। रिसेंटली हमने देखा है कंसोलिडेशन जोन में गया है, अ, हेल्थ केयर सेगमेंट, लेकिन आगे आने वाले समय मुझे लगता है कि हेल्थ केयर सेगमेंट ग्रो हो सकता है, क्योंकि रिसेंटली काफ़ी सारी हॉस्पिटल चेन्स ने काफ़ी अच्छा केपेक्स किया है पा-, अ, रिसेंटली, वो हमको अब ऑन स्ट्रीम आता हुआ देखने को मिलेगा, तो वो हमको शेयर प्राइस में भी देखने को मिल रहा है कई कंपनीज में, अभी वो भी हम बात करेंगे, ठीक है। हॉस्पिटल मार्केट की बात करें तो एफ आई ट्वेंटी तक 13% की ग्रोथ थी, एफ आई ट्वेंटी सिक्स तक 12% की ग्रोथ हमको हॉस्पिटल सेगमेंट, हॉस्पिटल मार्केट में इंडिया में आती हुई देखने को मिलेगी। बात करते हैं अब मैटरनिटी केयर मार्केट की या फिर पीडियाट्रिक केयर मार्केट की, तो मैटरनिटी केयर मार्केट में आप देख सकते हैं कि एट परसेंट की हमको ग्रोथ आती हुई देखने को मिलने वाली है, ठीक है। प्राइवेट सेगमेंट में हम बात करते हैं, प्राइवेट जो हॉस्पिटल चेन्स है वहाँ पर हमको ट्वेल्व परसेंट की ग्रोथ आती हुई देखने को मिलेगी। पीडियाट्रिक मार्केट में हम बात करें तो यहाँ पर थर्टीन परसेंट की शानदार ग्रोथ हमको आती हुई देखने को मिलेगी बाय एफ आई ट्वेंटी सिक्स। और प्राइवेट में भी स्टिल आप देखें प्राइवेट हॉस्पिटल चेन्स जो हैं, जो प्राइवेट हेल्थ केयर है, उसमें फोर्टीन परसेंट की ग्रोथ हमको बाय एफ आई ट्वेंटी सिक्स यहाँ पर आती हुई देखने को मिलेगी। जैसे हमने बात करी कि पीडियाट्रिक सेगमेंट एक काफ़ी ग्रोथ ओरिएंटेड सेगमेंट है और जिस प्रकार की हमारी इंडिया की डेमोग्राफिक्स है, आपने कभी भी दोस्तों किसी क्लिनिक में गए होंगे, जैसे मैंने जस्ट रिपीट किया था अभी, क्लिनिक हो गया या फिर है हॉस्पिटल, किसी भी पीडियाट्रिक सेगमेंट में आप जाएंगे तो वहाँ पर हमेशा हमको क्यू लंबी ही देखने को मिलती है। तो ये फोर्टीन परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर दर्शा, दर्शा रही है क्रिसिल रिसर्च रिपोर्ट के अनुसार। तो ये हो गई इंडस्ट्री की बात। अब वैल्यूएशन की बात कर लेते हैं, कैसे वैल्यूएशन है इस कंपनी के और पीयर्स के। तो पीयर्स पहले हम देखते हैं comparison with listed industry peer. तो यहाँ पर हॉस्पिटल सेगमेंट्स की हम बात करते हैं तो अपोलो हॉस्पिटल है, फोर्टिस है, नारायण है, मैक्स है, कृष्णा इंस्टीट्यूट यानी किम्स है। तो बेसिकली दोस्तों एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन नहीं है बस यहाँ पर, क्योंकि पीडियाट्रिक सेगमेंट में इनकी स्पेशलिटी है रेनबो की, बाकी ये जो है डाइवर्सिफाइड है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो सबका ईपीएस ऑलमोस्ट नेगेटिव है पिछले कुछ सालों में। किम्स यहाँ पर 54 के पी पे ट्रेड कर रहा है अपोलो। चलिए इसको हम थोड़ा सा सिंपल वे में देख लेते हैं यहाँ पर। तो अगर आप देखें ये है peer comparison health care segment का, तो ये है अपोलो, ठीक है, Max health care, doctor Lal path lab, Fortis, Narayan, Metropolis, KIMS. तो यहाँ पर 78 का पी है अपोलो का, 146 का है मैक्स का, 62 का है डॉक्टर लाल पैथ लैब का, फोर्टिस का 57, नारायण का 50, 42, मेट्रोपोलिस का 55। किम्स यहाँ पर सबसे अट्रैक्टिव नजर आ रहा है यहाँ पर वैल्यूएशन कंपैरिजन में, ठीक है, वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से। अब चल हम देख, चलिए हम देखते हैं रेनबो का कितना है price price to earning multiple. तो इसको देखने के लिए हमको यहाँ पर ईपीएस देखना पड़ेगा, ईपीएस कितना है। यहाँ पर ईपीएस आप देखेंगे तो nine month period ended December thirty one twenty twenty one है इसका थर्टीन पॉइंट थ्री नाइन। तो इसका जो प्राइस बैंड है रेनबो का वो है फाइव फोर्टी टू। तो अगर आप फाइव फोर्टी टू को डिवाइड करते हैं दोस्तों यहाँ पर ऑलमोस्ट थर्टीन से, तो करीब करीब मैं राउंड ऑफ में बात कर रहा हूँ यहाँ पर थर्टीन फोर जा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट आप मान के चलिए दोस्तों फोर्टी, फोर्टी टाइम्स यहाँ पर फोर्टी प्राइस, फोर्टी के पीई मल्टीपल पे हमको रेनबो का यहाँ पर वैल्यूएशन देखने को मिल रहा है, जो कि आई थिंक कृष्णा से थोड़ा ज़्यादा है, बाकी सबसे कम है। तो वैल्यूएशन वाइज यहाँ पर अट्रैक्टिव नज़र आ रहा है रेनबो। तो ये वैल्यूएशन वाइज अट्रैक्टिव नज़र आ रहा है। बाकी मुझे लग रहा है कि हेल्थ केयर जो है सेगमेंट है लेटली यहाँ पर फ्रेश बाइंग हमको होती हुई देखने को मिली। अभी एक मैं रिपोर्ट पढ़ रहा था जहाँ पर कई सारे इंस्टीट्यूशंस ने अपोलो हॉस्पिटल, मैक्स में, फोर्टिस में, ठीक है, नारायण हृदयालय में, किम्स में यहाँ पर बाइंग करी है। तो यहाँ पर हो सकता है आगे आने वाले एक दो सालों में हमको अच्छी तेजी देखने को मिले, तो उसका फायदा रेन को, रेनबो को भी मिल सकता है। लेकिन यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ तो दोस्तों देखिए, मैं इस आईपीओ में यहाँ पर अप्लाई नहीं करूँगा। उसके पीछे का रीज़न, सबसे पहले तो यहाँ पर ग्रे मार्केट प्रीमियम मैं आपको बताऊं तो ओनली 18 है, जो कि लिस्ट एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस है 560, तो 3.32% का हमको यहाँ पर ओनली गेन मिलेगा। जिस प्रकार का मार्केट है तो यहाँ पर हमको डिस्काउंट पे भी लिस्टिंग होती हुई देखने को मिल सकती है। पहला रीज़न तो ये है। दूसरा रीज़न क्या है? दूसरा रीज़न ये है कि दोस्तों देखिए, मैं अगर बात करूँ इस हेल्थ केयर सेगमेंट की तो यहाँ पर मैं निवेश नहीं करता, उसके पीछे मेरे पर्टिकुलर रीज़न है, मैं यहाँ पर गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन मुझे यहाँ पर कई सारे रिस्क लगते हैं। सबसे बड़ा रिस्क तो यहाँ पर यह है कि एक तो यहाँ पर कैपिटल इंटेंसिव एक काफ़ी बिजनेस है, क्योंकि यहाँ पर फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है, कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस है, इक्विपमेंट्स की बात करें या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, ठीक है, बेड्स की बात करें, तो ये एक बड़ा रिस्क है। दूसरा रिस्क अगर मैं बात करूँ, पहला रिस्क हो गया कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस, दूसरा रिस्क हो गया यहाँ पर कंपटीशन, इंटेंस कंपटीशन हमको यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है, ऑर्गेनाइज सेक्टर में भी और यहाँ पर अनऑर्गेनाइज सेक्टर में भी इंटेंस जो है आपको यहाँ पर कंपटीशन देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पर लिस्टेड कंपनीज की अगर हम अनऑर्गेनाइज सेक्टर की भी बात करते हैं तो यहाँ पर हमारे घर के पास जो हॉस्पिटल्स होते हैं वहाँ पर भी आपको इतनी भीड़ देखने को मिलती है। हालांकि मार्केट बहुत बड़ा है, ये भी मैं मानता हूँ, ग्रोथ आएगी, लेकिन स्टिल कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है। और थर्ड अगर हम बात करें तो यहाँ पर रेगुलेटरी जो है, जो है रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है, मतलब it is a very regulated industry, तो रेगुलेशंस काफ़ी ज़्यादा है, बी इट लाइसेंसेस, ठीक है, रजिस्ट्रेशंस, कंप्लायंस हो गया, या फिर safety purpose point of view हो गया, ब्रांड या इक्विटी की हम बात करें, अगर वो उस पर धब्बा पड़ गया तो उसकी पूरी वहाँ पर एक आप समझ सकते, समझ सकते हैं कि ऑपरेशनल जो है प्रॉफिटेबिलिटी में काफ़ी ज़्यादा डेंट पड़ सकता है। चौथा रीज़न की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बेड की ऑक्यूपेंसी पे भी काफ़ी डिपेंड करते हैं दोस्तों। ये जो है हॉस्पिटल चेन के जो हॉस्पिटल बिजनेसेस हैं, यहाँ पर बेड ऑक्यूपेंसी रेट भी काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है, कितने बेड ऑक्यूपाइड हैं, कितने खाली हैं। जो यहाँ पर बेसिकली कैपिटल एम्प्लॉय किया गया है कंपनी के द्वारा, उस पर यहाँ पर कितना है, जो है रिटर्न जनरेट कर रहे हैं, तो आरओसी यहाँ पर काफ़ी इंपैक्ट हो जाता है अगर बेड ऑक्यूपेंसी रेट यहाँ पर नहीं होती। तो ये काफ़ी सारे रिस्क है जिसकी वजह से मैं हेल्थ केयर सेगमेंट में ज़्यादा निवेश नहीं करता हूँ। लेकिन अगर आपको यहाँ पर इस इस सेगमेंट की अच्छी समझ है तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। कंपनी यहाँ पर मेरे ख्याल से किम्स एक शानदार कंपनी नज़र आती है, रिसेंटली लिस्टेड कंपनी है, इसको मैंने पढ़ा था थोड़ा, मुझे अच्छी लगी। बाकी यहाँ पर अगर हम बात करें तो डॉक्टर लाल पैथ लैब भी अच्छी है और भी कंपनीज अच्छी है। बाकी रेनबो के बारे में अगर बात करें तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अपनी रिसर्च और स्टडी भी ज़रूर कीजिएगा। मैं यहाँ पर इसको अवॉइड कर रहा हूँ। पहला रीज़न ग्रे मार्केट प्रीमियम, दूसरा इंडस्ट्री रिलेटेड मुझे काफ़ी इशूज़ लगते हैं। चलिए दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पर अब दूसरे आईपीओ के बारे में, वो है कैंपस। जी हाँ दोस्तों, campus ipo के बारे में हम सभी को पता है, कैंपस ब्रांड हम सबको पता है कि यहाँ पर बेसिकली फुटवेयर एक ब्रांड है। बात करते हैं तो एथलीजर फुटवेयर, स्पोर्ट्स और एथलीजर सेगमेंट में ये कंपनी काफ़ी अच्छा काम करती है। रिलैक्सो और बाटा इसके मेन कॉम्पिटिटर हैं, ठीक है। ये कंपनी बनाती है रनिंग शूज़, वॉकिंग शूज़।
और यहाँ पर इनका ज़्यादा ट्रैक्शन हमको देखने को मिलता है कैजुअल शू, कैजुअल हो गया, वॉकिंग और रनिंग शूज़ में। तो इसमें कैंपस का काफ़ी एक अच्छा आप कह सकते हैं कि पेनिट्रेशन है। और मेरे पास भी दोस्तों कैंपस के शूज़ पड़े हैं, काफ़ी अच्छा मेरे को लगा कि कैंपस के शूज़ जो बेसिकली यहाँ पर जो रनिंग शूज़ हैं और जो कैजुअल शूज़ हैं और जो वॉकिंग शूज़ है वो काफ़ी अच्छे यहाँ पर इनकी क्वालिटी है। मेरे पास भी पड़े हैं, काफ़ी एक दो साल से चल ही रहे हैं, अभी तक टूटे ही नहीं है वो, तो मैं उसको पहन लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर फ्लोटर स्लीपर्स की बात करते हैं, ये भी बनाते हैं कंपनी। डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क इनका बहुत ही ज़बरदस्त है, pan India trade distribution network है, 400 डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, 28 सिटी, 600 स्टेट, 625 सिटी में इनका पेनिट्रेशन है। कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की बात करें तो sports and athleisure footwear brand में इनका काफ़ी अच्छा एक नाम है, स्केल काफ़ी अच्छा इन्होंने किया है, ठीक है। अभी मैं आपको पूरा डिटेल यहाँ पर देने वाला हूँ। बाकी देखिए प्रोडक्ट इनोवेशन, एस के यूज़ की बात करूँ, गजब के इनके पास एस के यूज़ हैं, उसके डिटेल भी दूंगा। मैन्युफैक्चरिंग इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ हैं, omni channel sales and distribution network है, तो अगेन यहाँ पर भी एक इनकी अच्छी पकड़ है। ब्रांड रिकॉग्निशन अच्छा है इनका और मैनेजमेंट टीम भी काफ़ी अच्छी है। फाइनेंशियल्स की बात करते हैं तो एसेट्स लगातार आपको ग्रो होते हुए देखने को मिलेंगे। टोटल रेवेन्यू की बात करें 596 करोड़ का रेवेन्यू, फिर देन अगले साल 734 का, देन यहाँ पर थोड़ा सा डिक्लाइन हुआ। फिर यहाँ पर बेसिकली ये जो टाइम था दोस्तों, ये बिल्कुल ही यहाँ पर लॉकडाउन और कोविड की वजह से बिल्कुल समा जो है बिल्कुल ही डिसरप्ट हो गया था इस टाइम पे। यहाँ पर इस फुटवेयर इंडस्ट्री में दूसरी काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज़ में हमको दिक्कतें देखनी पड़ी थी और यहाँ पर इसकी वजह से इनकी रेवेन्यू डिक्लाइन हुई थी। लेकिन दिसंबर 21 की बात करें तो यहाँ पर अगेन रेवेन्यू काफ़ी ज़्यादा अप हमको देखने को मिला। प्रॉफिटेबिलिटी में भी अच्छी ग्रोथ है, आप देख सकते हैं। ये दो साल अगर आप इसको इग्नोर कर दें तो बाकी यहाँ पर अच्छी खासी हमको profit top line bottom line में जो है ग्रोथ देखने को मिली है। ऑब्जेक्ट ऑफ द इशू की बात करें तो कंप्लीटली ऑफर फॉर सेल ये होने वाला है, यहाँ पर कोई भी फ्रेश इशू नहीं है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो प्रमोटर्स हैं, आई थिंक थोड़ा बहुत प्रमोटर्स यहाँ पर अपना हिस्सा बेच रहे हैं, बाकी जो पी फंड्स हैं वो पूरा यहाँ पर जो है ऑफलोड कर रहे हैं अपने स्टेक को। बाकी आईपीओ की डिटेल्स की बात करें तो ये 26 तारीख को ओपन होगा, 28 को क्लोजिंग हो जाएगी। प्राइस बैंड रखा गया है 278 से 292, तो आपको हमेशा अपर प्राइस बैंड पे यहाँ पर अप्लाई करना है, ये हमेशा आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इशू साइज है 1400 करोड़ का, पूरा पूरा का पूरा offer sale, offer for sale होने वाला है। तो ये हो गई दोस्तों कंपनी की डिटेल। अब चलते हैं थोड़ा हम इसको कंपनी को और अंदर तक समझते हैं और यहाँ पर हम बात करते हैं कंपनी के प्रोडक्ट टाइप की। तो एस के यूज़ की बात करेंगे हम, यानी कि कितने इनके पास प्रोडक्ट हैं, स्टॉक कीपिंग यूनिट्स हैं। तो यहाँ पर मैं इंडस्ट्री वाइड जितने भी प्लेयर्स हैं, ठीक है, फुटवेयर में, उनका हम कंपैरिजन यहाँ पर करने वाले हैं। तो सबसे ज़्यादा अगर हम देखें, सबसे ज़्यादा एस के यू हैं इधर एडिडास के पास। उसके बाद अगर आप देखें तो यहाँ पर हमको कैंपस का नंबर नज़र आता है। एस के यू की मैं बात करता हूँ यहाँ पर six thousand three hundred eighty eight और किसके पास है, और अगर आप देखें तो प्यूमा के पास सेकंड है, थर्ड यहाँ पर बेसिकली कैंपस है और फोर्थ यहाँ पर रिलैक्सो है। तो रिलैक्सो से भी प्रोडक्ट अगर हम एस के यूज़ की बात करें तो रिलैक्सो को भी यहाँ पर बीट करता हुआ नज़र आता है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं अक्रॉस ठीक है, यूसेज टाइप में। तो कैजुअल की अगर हम बात करें तो कैंपस बेसिकली यहाँ पर जैसे हमने बोला कि कैंपस स्पोर्ट्स एंड एथलेजर में एक बड़ा प्लेयर है, यहाँ पर कैजुअल में भी एक बनाते हैं, लेकिन इनका जो रेवेन्यू है मेनली कैंपस में, कैंपस का स्पोर्ट्स एंड एथलेजर ब्रांड से आता है। फॉर्मल में नहीं है, आउटडोर में नहीं है, स्कूल यूनिफॉर्म में नहीं है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर रिलैक्सो की, रिलैक्सो इसका बड़ा कॉम्पिटिटर है। तो यहाँ पर आप देखिए कैजुअल में 72% का यहाँ पर जो है इसका यूसेज है रिलैक्सो के प्रोडक्ट्स का। स्पोर्ट्स एंड एथलीजर में ओनली 18% का हमको देखने को मिलता है। कस्टमर सेगमेंट की बात करते हैं, ठीक है, अक्रॉस कस्टमर सेगमेंट टाइप, तो यहाँ पर मैन, वुमेन एंड किड्स की हम बात करेंगे तो कैंपस का जो कस्टमर सेगमेंट है वो ज़्यादातर यहाँ पर आप देखिए मैन है, बाकी 9% वीमेन है और किड्स 22% है, ठीक है। बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पर और प्लेयर्स भी आपको देखने को मिल सकते हैं, आप पॉज करके इस चीज़ को पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर रिलैक्सो की बात करूँगा। बेसिकली रिलैक्सो क्योंकि इसका एक मेन कॉम्पिटिटर है, इसका मैन में है 52%, वीमेन 35%, किड्स में थर्टीन, थर्टीन परसेंट का हमको देखने को मिलता है। बाकी हम बात करते हैं यहाँ पर प्राइस सेगमेंट की, जो कि एक इंपॉर्टेंट मैट्रिक है, इसमें हम थोड़ा डिटेल में चर्चा करेंगे। तो मास सेगमेंट के लिए यानी कि अंडर पाँच सौ रुपये से नीचे के जो ये प्रोडक्ट हैं, मास सेगमेंट जिसको हम बोलते हैं, उसमें 10% का इनका एक्सपोजर है, तो यहाँ पर 10% रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन इनका मास सेगमेंट से आता है। इकोनॉमी क्लास से अगर हम बात करें तो 45% जो कंट्रीब्यूशन है इनका इकोनॉमी सेगमेंट से आता है, जहाँ पर 500 से लेकर 1000 रुपये तक के जो शूज़ होते हैं, फुटवेयर होते हैं, उसमें ये जो है, जो है उसको उस प्राइस सेगमेंट को केटर कर रहे हैं। मिड की बात करते हैं तो 23% वहाँ से आ रहा है। मिड प्रीमियम 1500 से 2000 के बीच में 18%, और जो प्रीमियम सेगमेंट है 2000 से 3000 के बीच में 3%, और जो प्लस प्रीमियम सेगमेंट है 3000 से ज़्यादा के जो हैं उसमें 1% से कम का है। तो कैंपस के शूज़ आई थिंक यहाँ पर 3000 से ज़्यादा के शूज़ यहाँ पर कैंपस का तो कोई नहीं ले रहा होगा, अगर लेना ही है 3000 कोई खर्च कर सकता है तो वो एडिडास ही लेता है या फिर एसिक्स ही लेता है या फिर प्यूमा फीला वगैरह ही यहाँ पर हमको देखने को मिलते हैं। ठीक है, रिलैक्सो की बात करते हैं तो यह तो भाई साहब मास सेगमेंट को केटर करते हैं। 78% इनका बिलो 500 की जो प्राइस है उससे ही कमाते हैं ये। मास सेगमेंट में रिलैक्सो इसीलिए दोस्तों यहाँ पर मार्केट लीडर है। इंडस्ट्री के बारे में भी इससे हमको पता चल रहा है। देखिए फुटवेयर सेगमेंट में क्यों रिलैक्सो यहाँ पर जो है इतना ज़बरदस्त एक multibagger रहा है, क्योंकि इनका जो अंडर 500 का जो प्राइसिंग है वो उसको केटर करते हैं, और यहाँ पर इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा है मास सेगमेंट की, तो इसीलिए रिलैक्सो ने इतना ज़बरदस्त जो है प्रॉफिट अर्न किया है पिछले कुछ सालों में। ठीक है, ये प्राइस सेगमेंट की बात हमने ऑलरेडी कर ली। यहाँ पर हम बात करते हैं रिटेल चेन में, तो कैंपस का जो है अक्रॉस आप देख सकते हैं एक्सक्लूसिव ब्रांड आउटलेट्स की बात करें या फिर मल्टी ब्रांड आउटलेट्स की बात करें या आउटलेट्स की बात करें, ऑनलाइन बात करें, ट्रेडिशनल रिटेल की बात करें, तो कैंपस हर जगह हमको यहाँ पर देखने को मिलता है और रिलैक्सो भी हमको हर जगह देखने को मिलता है। तो ये है दोस्तों कंपैरिजन। एवरेज सेलिंग प्राइस भी आप चले एवरेज सेलिंग प्राइस भी देख लीजिए, एडिडास की 1800 से 2400 तक है, लेकिन कैंपस की 600 से 700 तक है। और साथ ही साथ यहाँ पर रिलैक्सो की अगर मैं बात करूँ तो आई थिंक रिलैक्सो तो और भी कम होगा। रिलैक्सो देखिए 150 से 250 रुपये तक के जो यहाँ पर एवरेज सेलिंग प्राइस में यहाँ पर रिलैक्सो काम कर रहा है, तो इसीलिए रिलैक्सो यहाँ पर मार्केट लीडर है मास सेगमेंट में, और इसीलिए यहाँ पर इतनी रीच है इनके प्रोडक्ट्स की। चलिए ये तो बात हो गई, हमने बात कर ली यहाँ पर कंपनी के प्राइस सेगमेंट की यहाँ पर कैंपस का कंपैरिजन कर लिया दूसरी कंपनी से कितने एस के यूज़ हैं, तो एस के यूज़ में आप देखेंगे तो थर्ड नंबर पे कैंपस आता है, ठीक है, रिलैक्सो को भी यहाँ पर बीट करा, तो प्रोडक्ट काफ़ी सारे हैं कैंपस के पास। अब यहाँ पर हम बात करते हैं थोड़ी सी इंडस्ट्री रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन की, तो किस तरीके से इंडस्ट्री ग्रो होगी। 140, अ, अ, जो है दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें इंडिया की, तो आप देखिए एनुअल फुटवेयर कंजम्पशन जो है numbers of pair in million, तो इंडिया यहाँ पर 2600 के आसपास आता है। ये इससे आपको समझ नहीं आएगा, मैं आपको दूसरा मैट्रिक दिखाता हूँ। ये आप देखिए number of pairs per capita, यानी कि हर आदमी कितने शूज़ यहाँ पर पहन रहा है एनुअली। तो इंडिया में 1.9 मतलब 2 मान लीजिए, 2 पेयर हर किसी जो हर कोई यहाँ पर चेंज कर रहा है, मतलब दो जोड़ी जूते ही यहाँ पर एक, एक साल में एक आम आदमी यहाँ पर चेंज कर रहा है। लेकिन यूएसए की बात करें, यूके जापान की बात करें, तो उनके पास देखिए 8 जोड़ी जूते हैं, 6 जोड़ी जूते हैं, साल भर में वो चेंज करते हैं। तो अभी भी आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो हेडरूम ऑफ ग्रोथ है वो बहुत ही ज़्यादा है इंडिया में, और इसीलिए यहाँ पर रिलैक्सो इतने हाई प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा है। और इसके प्रीमियम की बात करें तो ये कंपनी भी दोस्तों जो है कंपनी अच्छी खासी, इसका भी प्राइस मल्टीपल इसको दिया जा रहा है। तो चलिए इसके वैल्यूएशन की बात करते हैं, इसके कंपटीटर कौन है। तो मेजरली इसके दो ही कॉम्पिटिटर हैं, बाटा और रिलैक्सो। बाटा का यहाँ पर आपको ईपीएस नेगेटिव देखने को मिल रहा है, तो छोड़िए इसको। तो चलिए इसको भी हम सिंपल तरीके से करते हैं, रिलैक्सो के इस पर चलते हैं हम और यहाँ पर प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल देखते हैं। तो इसका रिलैक्सो का है 101, बाटा का 353, आई थिंक ये गलत दिखा रहा है यहाँ पर, इसको छोड़िए। चलिए मिर्जा की बात करते हैं 28, स्ट्रीट लेदर्स 25, खादिम 27, भारतीय 27, लिबर्टी शूज 29.64। तो सबसे ज़्यादा रिलैक्सो ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि कैंपस किस प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल पे यहाँ पर आईपीओ इशू कर रहा है। तो यहाँ पर हम फिर से आते हैं एक बार और वैल्यूएशन की बात करते हैं, तो हमको यहाँ पर देखना पड़ेगा कितना ईपीएस है यहाँ पर, एक मिनट, ठीक है। तो इसका ईपीएस है दोस्तों यहाँ पर 2.82, तो इसका जो प्राइस बैंड है वो है 292। तो अगर आप 292 को, अ, मान लीजिए 3 कर लीजिए एनुअलाइज्ड बेसिस पे, तो कम से कम दोस्तों यहाँ पर आप मान के चलिए थ्री सेवन या ट्वेंटी एट, तो करीब करीब सेवेंटी, अ, सेवेंटी थ्री से लेकर 75, जी हाँ दोस्तों 73 से 75 price to earning, uh, price to earning multiple पे कैंपस का आईपीओ हमको लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। अ, और यहाँ पर लिस्टिंग अच्छी हुई तो यहाँ पर और भी हमको प्राइस मल्टीपल यहाँ पर बढ़ते हुए देखने को मिल जाएंगे। हो सकता है 100 के पी पे ये भी चला जाए अगर अच्छी लिस्टिंग हो गई तो। इसका मतलब काफ़ी वैल्यूएशन महंगे हैं, अट्रैक्टिव वैल्यूएशन नहीं है बिल्कुल भी। कैंपस के मार्जिन्स की बात भी कर लेते हैं, देखते हैं कितने मार्जिन्स पे ये कंपनी काम कर रही है, इंडस्ट्री वाइड क्या मार्जिन्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मार्जिन्स हैं 46, ग्रॉस मार्जिन नहीं, हम इबिटा मार्जिन देखते हैं। तो यहाँ पर 17, 18, 16, 12 के मार्जिन्स पे ये कंपनी काम कर रही है, ठीक है। मतलब कि रिलैक्सो का अगर हम देखें तो रिलैक्सो के मार्जिन्स कितने हैं, रिलैक्सो के मार्जिन्स हैं करीब करीब सत्रह, सत्रह अट्ठारह के आसपास, अगर हम एक इस, सस्टेनेबल मार्जिन की बात करें तो आई थिंक 18 परसेंट रिलैक्सो के हैं। और कैंपस की बात करते हैं तो ये भी 18 के आसपास दोस्तों ट्रेड करती हुई नज़र आ रही है। दिसंबर या मार्च हम छोड़ दे तो मेरे ख्याल से 16 से 18 जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पे ये कंपनी काम करे। तो अगेन प्रॉफिट मार्जिन के हिसाब से भी ये कंपनी अच्छी है। अगर हम इंडस्ट्री वाइड देखते हैं मार्जिन यहाँ पर क्या हैं, तो यहाँ पर हम देखते हैं मार्जिन एडिडास के, ठीक है, बिट्टा मार्जिन की बात करते हैं तो 19 20 20 परसेंट के मार्जिन पे एडिडास काम कर रहा है, कैंपस काम कर रहा है 16 परसेंट के मार्जिन पे, ठीक है। और बाकी हम देखें तो यहाँ पर मेट्रो शूज़ के अच्छे मार्जिन हैं। मेट्रो शूज़ क्या बात है यार, इस, इसके बढ़िया मार्जिन हैं। इसको हमने दोस्तों पढ़ा नहीं, आई थिंक ये भी लिस्टेड अभी रिसेंटली लिस्ट हुई है, इसके मार्जिन काफ़ी अच्छे हैं। मिर्ज़ा इंटरनेशनल के 12-14 के आसपास हैं, कैंपस अभी भी यहाँ पर बीट कर रहा है। रिलैक्सो की अगर हम बात करें तो रिलैक्सो और कैंपस मेरे ख्याल से यहाँ पर नेक टू नेक चल रहे हैं हर चीज़ में, तो कैंपस यहाँ पर डेफिनेटली रिलैक्सो को यहाँ पर टक्कर देने वाला है। लेकिन मेरे हिसाब से वैल्यूएशंस काफ़ी ज़्यादा हाई हैं कैंपस के, तो उस हिसाब से मेरे ख्याल से यहाँ पर थोड़े से जो है अट्रैक्टिवनेस कम हो जाती है आईपीओ की। तो अगर हम ग्रे मार्केट प्रीमियम देखें तो 20 परसेंट के ग्रे मार्केट प्रीमियम पे यहाँ पर हमको आज के दिन कैंपस देखने को मिल रहा है, मतलब 20 परसेंट का लिस्टिंग गेन हमको आज के हिसाब से देखने को मिल सकता है। तो उस पर भी अगर 20 परसेंट का लिस्टिंग गेन होता है तो आप मान के चलिए यहाँ पर 80 के ऊपर हमको प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल जाता हुआ देखने को मिलेगा, रिलैक्सो के आसपास हमको यहाँ पर जाता देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ये महंगे क्यों हैं ये भी हमको समझने वाली बात है, क्योंकि जैसे हमने जो जस्ट अभी दोस्तों यहाँ पर बात करी कि यहाँ पर जो इंडस्ट्री है वो इंडस्ट्री आप देखिए अभी काफ़ी हेडरूम ऑफ ग्रोथ है। रिटेल सेगमेंट में फुटवेयर का मार्केट काफ़ी ग्रो होता हुआ हमको देखने को मिलेगा because of urbanisation, because of rising disposable income, because of premiumisation, because of rising middle class income. तो ये सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से हमारी पर पर कैपिटा कंजम्पशन बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। इसीलिए यहाँ पर मेरे ख्याल से जो मास सेगमेंट है वो अच्छा करते हुए नजर आएंगे, ठीक है। वहाँ पर हम रिलैक्सो की बात करते हैं, वहाँ पर हम कैंपस की बात करते हैं, मेरे ख्याल से इसीलिए इसको इतना वैल्यूएशन मिल रहा है। लेकिन अगर यहाँ पर यहाँ पर देखिए सब्सक्रिप्शन अच्छा हो गया तो अच्छी बात है, लेकिन आज की डेट में मेरे ख्याल से यहाँ पर थोड़ा सा महंगा नजर आ रहा है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, मैं दोस्तों यहाँ पर कैंपस में अप्लाई करूंगा। मैं रेनबो को यहाँ पर बेसिकली अवॉइड करने वाला हूँ, कैंपस के लिए मैं यहाँ पर अप्लाई करने वाला हूँ। बाकी हम देखेंगे कितना सब्सक्रिप्शन होता है दूसरे दिन, तीसरे दिन, उसके हिसाब से भी यहाँ पर डिसीजन ले सकते हैं। तो ये है दोस्तों पूरा डिटेल एनालिसिस इन दोनों आईपीओ के रिगार्डिंग। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और आपके कोई भी क्वेश्चन है, डाउट है तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye. और अपना ओपिनियन, थॉट प्रोसेस इन दोनों आईपीओ के रिगार्डिंग कमेंट में जरूर शेयर कीजिएगा।